तो Bihar Police Constable का जो पहला को पहली शिफ्ट का पेपर हुआ उसके जितने भी क्वेश्चन मिले वो हम लोग देख लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है वो है, खेलों में उत्कृष्टता के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो देखिए खेलों में उत्कृष्ट उत्कृष्टता के लिए पुरस्कार दिया जाता है ऑप्शन बी अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है। कौन सा दिया जाता है? अर्जुन पुरस्कार। थोड़ा धुंधला पेपर है, आप देख सकते हैं गाइस, जितने भी क्वेश्चन हैं वो लोग हम लोग आंसर के साथ देखेंगे। अगला है, किस ओलंपिक खेल में मसाल रिले की रिले प्रक्रिया की शुरुआत हुई? तो ये हो जाएगा, कौन सा होगा गाइस? ऑप्शन सी 1936 बर्लिन। एलआईसी ने नए ग्राहकों, एजेंटों और मध्यस्थों के लिए किस ऐप को लॉन्च किया? तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए आनंद। कौन सा हो जाएगा? आनंद ऐप। रावत भाटा परमाणु संयंत्र जो है वो किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है ऑप्शन ए राजस्थान राज्य में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन एक समांगी मिश्रण का उदाहरण है? जितने भी देखिए हम लोग क्वेश्चन देख रहे हैं तो जितने भी मिल रहे हैं सारे के सारे देख लेते हैं। तो ये हो सकता है आपका नमक का घोल। नमक का घोल क्या हो जाएगा? समांगी मिश्रण का उदाहरण। प्लास्टर ऑफ पेरिस का जमना क्या होता है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए निर्जलीकरण होता है। क्या होता है? निर्जलीकरण। निम्नलिखित में से किनका उपयोग परमाणु रिएक्टरों में मंदक के रूप में किया जाता है? ग्रेफाइट और भारी पानी। निम्नलिखित में से किसकी स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी? तो गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा किसकी स्थापना की गई थी? चार ऑप्शन है, आप देख सकते हैं। तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि क्या हो सकता है इसका। अखिल भारतीय दलित संघ वर्ग संघ की स्थापना किसने की? एक ये क्वेश्चन था आपका। सत्यमेव जयते उक्ति कहाँ से ली गई है? मुंडकोपनिषद से ली गई है। किससे ली गई है? मुंडको उपनिषद से। निम्नलिखित में से कौन सा नारा सुभाष चंद्र बोस द्वारा दिया गया था? तो ये हो जाएगा जय हिंद। अगला क्वेश्चन है रीजनिंग का, आप देख सकते हैं। विक्रम बिंदु आर से चलना शुरू किया और सीधे सात किलोमीटर पश्चिम की ओर चला, फिर वह बाएं मुड़कर, बायां है क्या है, कितना चलता है, ये पूरा क्वेश्चन नहीं है आपका। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन आपका ऐसा आ रहा है रीजनिंग से। आकृति में कितने त्रिभुज हैं आपका ऐसा दिख रहा होगा। निम्नलिखित में दिए प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से सर्वाधिक संबंधित शब्द का चयन करें। पार्लियामेंट का संबंध है ग्रेट ब्रिटेन, तो कांग्रेस का संबंध किससे हो जाएगा?
Option D India. पहला प्राचीन ग्रीक ओलंपिक खेल कब शुरू किया गया था? थोड़ा धुंधला क्वेश्चन है, इसमें समझ में नहीं आ रहा, आप देख सकते हैं क्वेश्चन। कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया था? तो एक ये क्वेश्चन था, आप देख सकते हैं गाइस। पाटलिपुत्र नगर के संस्थापक कौन थे? चंद्रगुप्त। एक एक क्वेश्चन है, बंग विश्वविद्यालय के प्रमुख महान बंगाली विद्वान थे। अब देखिए हिंदी के त्रुटिपूर्ण भाग का चयन करना है, इसमें थोड़ा धुंधला है लेकिन आप देख सकते हैं। सर्व शिक्षा हम पढ़ के बता दे रहे हैं। सर्व शिक्षा वाली कक्षा की को यदि पुरुष पढ़ाता है और ऑब्लिक लगा है तो वह लड़कियों की आवश्यकता को नहीं समझ पाएगा और स्त्री अध्यापिका लड़कों के साथ पूर्ण पूरा समझ नहीं पा रहे हैं गाइस, ये थोड़ा सा देख सकते हैं। किसके भक्ति परक गीतों का संकलन अभंग नाम से प्रसिद्ध है? तो एक ये क्वेश्चन है आपका। रिक्त स्थान की पूर्ति करता है करना है। देवानंद का काम के प्रति लगन और निष्ठा है, तो यहाँ पर क्या भरेंगे? तो यहाँ पर हो जाएगा शोभनीय हो सकता है या अनुकरणीय हो सकता है, लेकिन यहाँ पर हो जाएगा शोभनीय। असंगत वाला बताना, गलत वाला, बेमेल। देखिए हस्त, नख, नेत्र, पाँव, तो इसमें देखिए क्या हो जाएगा आपको बताना है। बहुत से क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं धुंधले धुंधले हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन है जो आपको दिख रहे होंगे। एक वस्तु 16 मीटर की ऊंचाई से मुक्त होकर धरती की ओर गिरती, धरती से गिरने पर यह क्या होगा? ये क्वेश्चन था एक। जो सब कुछ जानता हो तो वो हो जाएगा सर्वज्ञ। निम्न वाक्यों को क्रम से लिखना है, आप देख सकते हैं। समानार्थी नियति का जो पर्यायवाची होता है क्या हो जाएगा? भाग्य। क्या हो जाएगा? भाग्य हो जाएगा नियति का। इनमें से कौन आलवार महिला संत है? एक ये क्वेश्चन है। एक ये क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं। त्रुटिपूर्ण अशुद्ध भाग को चयन करना, आधा आधा क्वेश्चन है लेकिन आपको मिल नहीं रहा है। और स्टार्टिंग में और भी क्वेश्चन है, जैसे कि काफ़ी ज़्यादा धुंधले आप देख, देख नहीं सकते हैं। जैसे कि पसीने की ग्रंथियों से त्वचा के सर्वाधिक संख्या में होती है, ये ऐसा क्वेश्चन है, आपको देख सकते हैं गाइस। देखिए अगले वीडियो में सारे के सारे क्वेश्चन मैं आपको विद आंसर के साथ प्रोवाइड करवाऊंगा। इस वीडियो में केवल आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ कि कैसे क्वेश्चन आए हैं। निम्नलिखित में से कौन कोशिका की तीक्ष्णता को बनाए रखता है, एक ऐसा क्वेश्चन था आपका। जिस ऊतक की कोशिकाएं, यहाँ देखिए समझ में नहीं आ रहा है लेकिन आप चार ऑप्शन देख सकते हैं कि ऐसा क्वेश्चन था आपका।
काफ़ी धुंधला है, आप देख नहीं सकते हैं। और एक एक ऐसा क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन एक उपधातु है? सोडियम है कि लोहा है, मतलब सोडियम एन ए और एफ ई, और तांबा मतलब सी you, arsenic A S. ये चार ऑप्शन है आपके, इसमें से बताना है। निम्नलिखित में दिए गए विकल्पों में से सर्वाधिक शब्द का चयन करें। तो थोड़ा सा धुंधला है, आप देख नहीं सकते हैं इसको। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में पूरा पेपर सॉल्व करवाऊंगा। Thank you.